तो यह है Redmi Note 5 जिसमें आपको 4000 mAh की बैटरी और CPU Snapdragon 625 मिलता है जो कि actually quick charging support करता है और यही reason है कि मैं इस पे यह fast charging test perform कर रहा हूँ Redmi Note 5 Pro में भी आपको same battery and box contents मिलते हैं जो कि Redmi Note 5 के साथ मिलते हैं बस इसमें प्रोसेजर आपको Snapdragon 636 मिलता है तो guys इस test में जो data cable हम use करने वाले हैं वो है Xiaomi का standard USB charging cable जो कि आपको इस phone के साथ मिल जाता है और traveling charger adapter में हम दो adapters use करेंगे जो पहला वाला है वो है standard charger जो कि इस phone के box के साथ आपको मिल जाएगा और जो दूसरा है वो है Qualcomm का quick 2.0 charger तो सबसे पहले guys हम इस data cable को connect करेंगे जो standard charger है जो कि आपको इस phone के साथ मिलता है उसके साथ और इसको plug-in करेंगे इस cable को अपने phone में तो guys इस phone को जैसे हम इस cable के साथ plug-in करते हैं तो आप देख सकते हैं जो phone है वो normally charge होता है और इसका मतलब यह है कि यह charger quick charger नहीं है वो आप इसकी rating को देखके भी बता लगा सकते हैं बढ़ गई जिससे यह प्रूव नहीं होता है कि यह जो phone है यह quick charging support नहीं करता है तो हमारा जो actual test है अब हम वो perform करने वाले हैं तो इस test में basically हम यह जो quick charger है इसको connect करेंगे अपने device के साथ और test करेंगी कि क्या यह quick charging support करता है या नहीं तो मैं इस cable को connect कर देता हूँ जो Qualcomm का मेरे पास charger है quick charger तो इसको connect करने के बाद आप देख सकते हैं जो charging icon है यह standard icon जो होता है उससे change होके quick charging का जो symbol है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा तो बैटरी के पास जो charging symbol है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो quick charging का symbol होता है जो fast charging का symbol होता है basically तो वो यहाँ पर आपको show हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि यह जो phone है यह turbo charging या फिर आप इसे quick charging कह लीजिए तो quick charging को यह support करता है बड़ यहाँ पर जो है अब बात आ जाती है कि इस device में quick charging का support अगर है तो Xiaomi ने फिर अपने specifications में क्यों नहीं mention किया या फिर out of the box उन्हाने जो quick charger है वो उन्हाने provide क्यों नहीं किया अब यहाँ पर या तो ऐसा हो सकता है कि Xiaomi ने अपने कुछ पैसे बचाने के चकर में जो fast charger नहीं दिया है या फिर guys कुछ और चीज़ भी हो सकती है अब मुझे comments में बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि Xiaomi ने क्यों जो quick charger है वो provide नहीं किया या फिर specify नहीं किया अपने specifications में अब guys अगर आप सोच रहे हैं कि इस phone के साथ अगर आपको quick charger नहीं मिला है अगर CPU-Z से अगर आप देखें तो इस phone का जो temperature है वो almost 29 degree Celsius पे ही रहा है जो कि काफी standard temperature है और इसके साथ ही guys जो charging time है वो आपको quick charging में बहुत ही कम time में charge हो जाता है over and all यह जो device है यह quick charging को support करता है तो यह मैंने यहाँ पर आपको prove कर दिया है अगर आप कोई video पसंद आई है then please hit the like button और अगर आप मेरे channel पर नए हो तो जो राइट कलो में subscribe button है उससे भी press कर दीचे so thanks for watching this video guys I'll catch you in my next video till then take care